नमस्कार, SPN9news आप देख रहे हैं। लोकसभा चुनावों की तैयारियों के बाद अब जिस तरीके से बीते 19 अप्रैल को पहले चरण का मतदान हुआ, उसके बाद अब देश की बची हुई 441 लोकसभा सीटों पर शेष छह चरणों में मतदान होना है। ऐसे में हर किसी की नज़र अब उत्तर प्रदेश और बिहार पर बनी हुई है। दूसरे चरण में बिहार की पाँच सीटों पर मतदान होगा। इस बीच बीते शनिवार को देखने को मिला कि जेडीयू के राष्ट्रीय अध्यक्ष रहे और दिग्गज नेता Lalansingh मुंगेर से नामांकन भरने पहुंचे और वहां पहुंच उन्होंने निर्वाचन आयोग वाले जगह जाकर अपना नामांकन भी भर दिया। अब यहाँ देखना होगा कि Lalansingh मुंगेर से अपनी संसदीय क्षेत्र वाली सीट को बचा पाती हैं या नहीं। बता दें कि Lalansingh पिछले साल के दिसंबर महीने तक जेडीयू के राष्ट्रीय अध्यक्ष थे, लेकिन नीतीश कुमार से तनातनी के चलते मुख्यमंत्री ने उन्हें पार्टी के अध्यक्ष पद से हटा दिया था। इसका कारण ये दिया जा रहा था कि Lalansingh को लेकर नीतीश कुमार के कानों में ये खबर पहुंची कि वो पार्टी के कई नेताओं को तोड़कर आरजेडी में शामिल कराने पर विचार बना रही हैं और उनकी आरजेडी के साथ नजदीकियां भी बढ़ रही है। हालांकि इस बात की अभी तक कोई पुष्टि नहीं हो पाई। साथ ही उस वक्त नीतीश कुमार जब इंडिया गठबंधन का हिस्सा थे तो इंडिया गठबंधन की ओर से यहां संयोजक पद के दावेदार के लिए नीतीश कुमार की ओर से Lalansingh उनका पक्ष मजबूती से नहीं रख पाए। तो कुल मिलाकर ये कुछ कारण बने जिसके चलते नीतीश कुमार ने Lalansingh को पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष पद से हटा दिया। हालांकि जब उनसे ये फैसले लेने पर सवाल किया गया तो कहा गया कि नीतीश कुमार ने आगामी आम चुनावों पर Lalansingh बेहतर तरीके से ध्यान दे पाए, इसीलिए उन्हें अध्यक्ष पद से हटाया है। लेकिन अब देखना होगा कि Lalansingh को कितना समर्थन नीतीश कुमार का मिलता है, क्योंकि मुंगेर से एक बार फिर से वो टिकट पाने में तो पार्टी की ओर से कामयाब हो गए हैं, लेकिन क्या मुख्यमंत्री नीतीश कुमार और उनके सहपाठी रहे नीतीश क्या चुनावी प्रचार करने मुंगेर में ललन के लिए आएंगे या नहीं, ये बड़ा सवाल बना हुआ है। फिलहाल के लिए इस वीडियो में इतना ही। देश दुनिया की तमाम खबरों के लिए देखते रहें SPN9news।